जी खार है देखिए एदम मस्त बैटके इसको छोटी से पलेट में दे दिये हैं देखिए एदम बिल्कुल मस्त बना है एक भी पानी ने है और सब्जी भी थोड़े थोड़े हम लोग बाटे हैं तो इसी तरह से हैं हलो दोस्तों गुडिवनिंग कैसे हैं अप लोग उमीद करता है अच्छे हैं चारू बेटी ब्लोग अब सभी का स्वागत है चारू भी ट्रेनिंग दे रही है वीडियो बनाने के लिए अभी साम होने जा रहा है और साम के टाइम में हम लोग आज खास चीज बनाएंगे उस सबसे पहले जलाएंगे लाएंगे थो लीएंअपने से भी खाना बना के खाना चाहिए कभी और चारूसाथ में ञासतों सब्सक्राइब लाते हैं इदर धंया मेरा ललकडि कशनता है चुछत थो यो पानी के पानी कमानीन स्चो फोडिये नहीं वेखने रहा है सबसे पहले हम लकडि लेग लेते हैं सब चलते हैं लकडि लेके अंदर में खिचन में खिचन भी पुरा भीग ग्या और आज पाणी छोड़ा नहीं कभी ने दिन नहीं कि एध ग Miles को यहां Jadi को अब मिला लिए प्यार से वोलने तो मान गई और यहां पर एक प्याद छिल के रखी है और इदर देखे साड़ी उड़ीम पूरा पहुंच रही है और इदर बैठी है और चारू बैठी पूरा चाहिए चारू जी भी इसे जगह पर बैठी हुए चंपल लेका रही थी पहले टैम थे पुलाव नहीं बनेगा प्य होता है प्याज बहुत ज़्यादा लगता है और गरम असला वगेरा तभी हम फिलाल दुकान जाएंगे दुकान से लाएंगे तो मेरा आग जल चुका है था हम सचे ना कि अगर हम उधर जाएंगे तो आनेम थोड़ी टैम लाग जाएगा और आग तो पूरा अकाठी का है तो जल्दी जल्दी भाग जाएगा मतलब पूरा सलक के खतम हो जागा ठीक है तो हम यहाँ पर आलू ले लिये लिये इसको उबालने के लिए जंज पाल आएगने पैनी के जीगह सामने तो पाने निकालते हैं यहां पर डाल लेंगे और चलें चढ़ा लेंगे उसके बाद ही दूकान जाल जाएंगे देंगे जयांगे इसे टारा से पूरा धूरीस करने अब चलते हैं चड़ाने तब इसको यहां पर चड़ा देंगे अराम से उबलते रहेगा आलू तब उधर साम लोट जाएंगे देखें लकड़ी बहुत मेहनद से जलाना पड़ता है यार क्या बोले दोनों मा बेटी कुछ हेल्प ने कर रही है सिर्फ वीडियो स्टार्ट की उसके बाद कुछ ने चलो तुम बस मोबाइल पकड़ने आती है कुछ बोलती है न करती है अजू तू चारू सबको पपी दे रही है दो हमको भी हमको दो हमको दो हमको ने देगी और आप लोग सोच रहेंगे का अलू बना रहा है पुलाव में ऐसा नहीं है दोस्तों आज अंकल को दो दो जन्रों इसा कर तो जल्दी है अफर जलो बाइबाइ जा रहे हैं हमलोग दुकान भी हम्थ हां पानी इतना आ रहा रहें दोस्तेव एकडमोबाइल लेक नने गए हम दुकान भीने दिखाने सकें का फघर का फखर आववला दुकान और यहां हैं समान लेका जाएगाल निधूर मिचेस और दिखेंगे अं पेसना जी चावल औरवा चावल फटिक रहे हैं यह बैटीलो पकड़ो पकड़ो सब को पकड़ो पैसा गिरा लाओ नीचे ना इंदू तो दोस्तों यह चावल रहा कितना गिलास है चार गिलास सभी के लिए पूर जाएगा अ मालव दोस्तों हम यह डाली डालेट है सभ से पहले कडाहिज नाना चालू करते हैं और यहां पर फॉरन है शुरू बोले थे हम मनाएंगे लेकिन सुना जी को मनाएं ते ही बनाएगी हम लोग डेली थोड़ी ख़णा बनाते हैं जबतों जो हम लोग तो होगा होगा क्यों नहीं होगा लेकिन अभी साथ में है तो बनाएंगी चारू कालू दे दिये हैं खार य भाला जाएंगे पहले उसको डाल ली है क्या बटा नहीं है फ्यारी बेटी है चारू जी तेकिन बेटा बोलते हैं हम प्यार से अब मेरा देखिए टामाटर भी भूना चुका है अब इसमें डाल देंगे अलु को डाली है जल्दी यल्दी डाली बना रहा है बोख हमको ये घर में बना कराम से खा के सोएंगे तो अब हम लोग का अलू भुना तुका है इस पर हल्दी पोड़र डालेगी चारोजी गनागार यह है अब डाल रहें मिक्स मुसला अब मेचा पोडर उसी के साथ में जीरा पोडर डाल दे रहें थोड़ा सा अब लास्ट में धनिया प से भुना चुका है तो इसमें एकदम कम पानी डालेंगे तो इतना पानी डालेंगे उससे ज्यादा नहीं दम मस्त दिख रहा है और थोड़ा देरी में हो भी जाएगा रेडी अब बनाएंगे हम लोग पलाव का जी अब लोग हाला मत किजिए का ठीक है चुपके से चारू डाल रहे हैं सभी पाइकेट में पूरा फूल करेंगे फूल हो गया जी रेडी हो चुका है दोस्तों यहां पर लेप लगा यहां डेक्चा को हम चढ़ा देते हैं इसी पर बनाएंगे क्योंकि हम लोग चार पांच परिवार होते हैं तो थोड़ा सा ज्यादा बनाएंगे क सबजी बनने तक इसको धोक रख दे थे अच्छे तरीका से फूल चुका है और काफी जदा प्याज भी काट लिए है तो दस्तों हम लोग रिफायन तेल से बनाते हैं और लास्ट अला तेल है आपता में बजार भी ने की है तितना हम हो जाएगा तो यह कोई दिकत नहीं है अब बताएगा कोमेंट करले की के बनाते है न तो अब तेल मेरा गरम हो चुका है और उसके आगे क्या करेंगे वह भी बताते हैं आप लोग को तो इसे गिसलाफ से चावल ना पी तो हम यहां से निकाल लेते हैं और इस पे लेगेंगे हम फटाफ़ाट से नाप लेते हैं दोस्तों तो देखें फोरान अच्छा तरीका से भुझा चुका है दोस्तों फोरान बोलिए या कुछ भी यह प्यांच का हम लोग बनाए हैं पुलाओं में जरूरी होता है ना अब यहां पर गरम असला जो लाए थे इसको सोना जी पहले ही मतलब छिंगा करकी दिए ना जिसको डालना है तब इसको यहां पर डालेंगे डाली अब यहां पर देखें यहीं में ट्रीफ होता है पुलाओं को सवाद लाए तो पुरा हर बड़ी में हुगा दोस्तों इसी तरह पर् legal से करना होता है हम तो देखें रिवाया फश्केहां पर अपर बना रहे हैं पर और आप झेदा बाने डाल सकते हैं तो यहां पर आप पढ़़ रहें मेरा तरह हो चुका है अब हम इसको अच्छे से दिभता आने देंगे पूरीत तरह से खॉले डिंगे पानी मरे हुआ रहा है पूरीत तरह से उढ़ तो हम चेक कर लेते हैं तिये रह से ख५ॉर्ड़ लêt और olur देंगे चावल को हमने रखे थे पहले ही हम बाता हैं दोस्तों चावल को दोख रखा गया था और अच्छी तरीका फुल गया होगा ना जी इसको ज्यादा सिजाना नहीं है तो प्यक बार उबाल आएगा बस हो जाएगा तो इस चलते हम चावल को पहले दोख करके रख लिये थे और तुम्हार निकलना नहीं है इसलिए हम लोग लिमिट पानी डाले चार पुला साथ ना जी तो अभी चावल को डाल लेते हैं अच्छे से बात में इसमें सवाद अनुसर हम लोग नमक भी डाल देंगे ना जी सक्मी हो जाएगा और प्याज जो है प्याज को भी डाल देंग अब प्याज को भी डाल दे रहे हैं हमको पता नहीं था इसलिए नहीं बोले थे अब इसको चेस मिलाएंगे ना जी यह देखिए इदा मस्त हो गया है भाप से नहीं दिख रहा होगा लेकिन मेरा परफेक्ट पुलाव बनके पानी पूरा सटक गया ना जी अब इसको उतारते हैं देखिए अभी दिख रहा है तो फैनली आठ बज गया रात अब हम चलते हैं पुलाव खाने और अब लोग भी आए खाने तो हम दिखाते हैं पुलाव की इस परकार से बना है और चारु बेटी भी खा रही है यह देखिए अदम बिल्कुल मस्त बन नहीं हो देखिए खा रहे हैं अनुजबाव भी खा रहा है और सुना जी खड़े हो के देख रहे हैं क्योंकि जो भी घटेगा देंगे अब हम खाना खाते हैं दोस्तों और चलिए ब्लोग को हम इतने ही रखेंकते हैं मिलेंग अगले वीडियो में तब तक के लिए झाल लाइ